और वही क्या हाल चाल है? Gadar 2 के कलेक्शन पर हमने आधा दर्जन वीडियोस बना दिए हैं। यूट्यूब का एडसेंस अकाउंट भी हमको मेल करके कहता है कि मालिक थोड़ा रहम करो, इतने तो अमेरिका में डॉलर्स नहीं छपते हैं जितने आपने व्यूज बटोर लिए हैं। लेकिन अब तो जैसे ये डेली की बात होगी, हम क्या ही नया आपको इस फिल्म के बारे में और बता देंगे, बताइए। कलेक्शन तो दमदार हो ही रहा है। ये बात अलग है कि ड्रीम गर्ल 2 की एडवांस बुकिंग कल खुली है और उसने भी ठीक ठाक टिकट्स भेज दिए भैया। ट्रेड्स के हिसाब से ये 10 करोड़ की ओपनिंग लेने वाली है। अब आप Gadar की सक्सेस का अंदाजा इसी बात से लगाओ कि ये फिल्म अपने सेकेंड वीक के वर्किंग डेज में उससे ज्यादा कमा रही जितना एक ब्रांड न्यू फिल्म अपने फर्स्ट डे पर कमा रही होती है। अब अगर Gadar 2 के कलेक्शन पर कोई संदेह करता है तो सनी पाजी एक ही काम करेंगे, क्या?
उठा उठा के पटकूंगा।
वहीं इस फिल्म का Pathaan और बाहुबली 2 से फासला धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है। वैसे फिल्म ने एक ठीक ठाक डिप अपने दूसरे मंडे में लिया है। ये ठीक ठाक Gadar 2 के स्टैंडर्ड से बता रहा हूं मैं आपको। बाकी फिल्मों के हिसाब से तो किसी के सेकेंड मंडे में इतना पैसा आ जाए तो वो गड्डियां उच्चियां पे 3 घंटे भांगड़ा लगाएगा कि नहीं। लेकिन इन सब के बीच एक अ, सोता हुआ बीस्ट है जो अपनी बारी का इंतजार कर रहा है। सब लोग कह रहे हैं कि अगर Gadar 2 का कोई रिकॉर्ड तोड़ सकता है तो बस यही फिल्म है। कौन सी है वो फिल्म और कौन सा सुपरस्टार चैलेंज दे रहा है सब बताएंगे, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक, शेयर और Subscribe जरूर करिएगा हमारे चैनल को, और वीडियो एंड तक जरूर देखना। नमस्कार, मैं हूं बउआ और आप देख रहे हैं Screenwala चैनल। Gadar 2 इस टाइम रिकॉर्ड का पीछा कर रही है। इस फिल्म को अप्रूव करने के लिए कुछ खास बचा नहीं है। ऑलरेडी इसने अपने बजट से 3 गुना ज्यादा की कमाई कर ली है, ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर्स की लिस्ट में आ गई है। Pathaan का सेकंड वीक का रिकॉर्ड तोड़ डाला है, आईएएस सेकंड संडे का भी रिकॉर्ड इसके पास है। पीके, बाहुबली, बजरंगी भाईजान, धूम 3, संजू सब पीछे चले गए। ऑक्यूपेंसी का तो खैर कोई तोड़ ही नहीं होगा, क्योंकि इसका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए किसी ग्रैंड इवेंट फिल्म की जरूरत होगी। वो किसी क्लैश में तो आएगी नहीं, वहीं वो 3600 स्क्रीन्स नहीं बल्कि कम से कम 6000 स्क्रीन्स पर आएगी। तो 100% ऑक्यूपेंसी का रिकॉर्ड तो भूल जाओ। लेकिन इसके बावजूद एक फिल्म ऐसी है जो ये सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है, Allu Arjun की Pushpa 2 झुकेगा नहीं। अब आप बोलोगे कि एसआर के हेटर, तेरे को जवान नजर नहीं आ रही, डंकी नजर नहीं आ रही है, सालार भी तो लाइन में लगी वो नहीं दिखाई दे रही। भाई साहब ये सब दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, और आपका लॉजिक भी सही है। कम से कम प्रकाश राज के लॉजिक से तो बेहतर ही है जो जो अपने एक्स अकाउंट पर देते। खैर Pushpa 2 सिर्फ मल्टीप्लेक्सेस की फिल्म नहीं है भाई साहब, ये सिंगल स्क्रीन की फिल्म है, ये एक मासी फिल्म है। इसके साथ ही एक पैन इंडिया मूवी है जिसको वर्ल्ड वाइड भी भारी अपील है भैया। क्या कल्चरल इंपैक्ट इसने डाला है, इंटरनेशनल प्लेयर से लेकर एक्टर्स तक, स्ट्रीट से लेकर अवार्ड शोज तक इसने अपनी अपील जिंदा रखी है। ऐसे में ये फिल्म अकेली वो फिल्म है जो ये सारे Records तोड़ने की हकदार है। ऐसा नहीं कि जवान के पास पोटेंशियल नहीं है, एसआरके की ये फिल्म जिस दिन आएगी नए Records बनेंगे, लेकिन ये फिल्म स्टार अपील पर खड़ी है और Pushpa 2 star appeal plus franchise पर खड़ी है। इसके पहले पार्ट को सिंगल स्क्रीन वालों ने भर भर के देखा था, हर गाना हिट हुआ था, ऊपर से Allu Arjun जैसा एक्टर जिसकी पैन इंडिया ग्राउंड अपील है। ऐसे में इस फिल्म का फर्स्ट डे ओपनिंग इतनी बड़ी होगी जो अच्छे अच्छे Records को साइड में खिसका सकती है। इतना ही नहीं, सुकुमार की राइटिंग भी एक ऐसे राइटर और डायरेक्टर की राइटिंग है जिसे ऑडियंस का पल्स पता है। रंगस्थलम का वो क्लाइमैक्स मैं अभी भी नहीं भूला हूं। ऐसे में Pushpa 2 का क्लाइमैक्स अगर उतना ही बवाल हुआ तो भाई सब पगला जाएगी जनता थिएटर के अंदर, है कि नहीं। वहीं एक सबसे जरूरी बात यह है कि इस फिल्म का अभी सिर्फ एक teaser भरा आया है, सोचिए तब इंटरनेट हिल गया है। ग्राउंड लेवल बस का अभी लोगों को अंदाजा ही नहीं है। कई सारे टीजर्स के उसने रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। ऐसे में हिंदी ऑडियंस के अंदर भी वही क्रेज है। Gadar 2 का कंपटीशन हिंदी मार्केट से ही लिया जाएगा क्योंकि ये फिल्म हिंदी में ही आई है। ऐसे में Pushpa 2 का हिंदी वर्जन इस लेवल का पोटेंशियल रखता है।
अब रही बात सालार और जवान की, तो सबसे पहला प्रॉब्लम ये है कि जवान के पास सब काम करने के लिए सिर्फ 20 दिन का टाइम है, क्योंकि 28 को सालार है। लोग अपने पैसे बचाएंगे क्योंकि पब्लिक अब ठीक ठाक तमाशे पर पैसे नहीं फेंकती है, उसको चाहिए सामने वाला नाटू नाटू नाचे तभी हम पैसे फेंकेंगे। ऐसे में वो अपने पैसे बहुत सोच समझ के खर्च करते हैं। वहीं जवान का टिकट प्राइस भी बहुत प्रीमियम होने वाला है। सालार के पास तो और बड़ा चैलेंज है वर्ल्ड कप, क्योंकि अक्टूबर में वर्ल्ड कप है, पूरा गल्ला 15 से 20 दिन में बटोरना है। ऐसे कलेक्शन करने के लिए आपको कम से कम एक महीना तो चाहिए होता है। ऐसे में ये दोनों फिल्में टाइम और ऑक्यूपेंसी लेवल पर Gadar 2 के सामने चैलेंज झेल रही हैं। Pushpa 2 के साथ ऐसा नहीं है, वो अपनी दाढ़ी रगड़ के ही उतने पैसे झाड़ देगा जितने लोग पूरे वीकेंड में नहीं कमा पाते हैं कि नहीं। तो गेम इज ऑन. आपको क्या लगता है अगले साल Pushpa भाऊ का राज चलेगा या Gadar 2 ने एक लंबा रिकॉर्ड बना डाला है जो कोई नहीं तोड़ पाएगा? कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, बिंदास लिखना। हमें टेलीग्राम पे भी जरूर मिलना, क्योंकि एक ऐसा ग्रुप है ना हमारा जहां पर हम सारे वीडियोस एक साथ आपके लिए डाल देते हैं, तो आपको वहां पे भी सारे वीडियोस मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया, उस पर क्लिक करके सीधा हमारे टेलीग्राम पे पहुंचोगे। बाकी जाने से पहले Screenwala को Subscribe करके जाना। Thank you for watching, जल्दी मिलते हैं। बउआ साइनिंग आउट, जय हिंद।